और अब सल्वार की बारी कपड़े में हम पहले उल्टा और सीधा साइड देखते हैं उल्टा साइड ताकि इस पर निशान लगा जाए उपर की तरफ कर लेते हैं कपड़े को फिर दोगना और चोगना मोड कर फैला देते हैं और एल्स के लेकर पहले किनारे बराबर करते हैं लंबाई 37 इंच और बैसा की पॉइंट 11 इंच पर निशान लगाते हैं मोरी 7 इंच तायार रखते हैं इसके बाद मोरी और बैसा की पॉइंट को शेपर के अंदरूनी किनारे से मिलाते हैं पहले हमने कपड़े के किनारे बराबर करने के लिए निशान लगाया अब हम कटाई कर लेते हैं यहां थोड़ा सा कर्व करते हैं इसके बाद बैलेट काट देते हैं चोड़ाई 9 इंच इसकी लंबाई जो है वो हम 22 इंच ले लेते हैं इसी तरह दूसरी तरफ भी ऐसे ही 22 और 9 इंच पर निशान लगाते हैं एल सिकेल से निशान जोड़ते हैं और अब हम बैल की कटाई करते हैं मौरी के मुताबिक ही हम इस पर जूड़े का निशान लगाते हैं और अब बारी है सलवार के सिलाई की पहले हम शुरवात बैल्ट से करते हैं अब सलवार के दो हिसों को जोड़ते हैं और अब सलवार के उपरी हिसे पर या गेर के हिसे पर चूड़िया डालते हैं दो चूड़ियों के बीच में हम बराबर गाप देते हैं अबस्त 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 ये देखो शलवार की शकल सामने आने लगी मारी के पीस को सलवार के साथ जोड़ते हैं और इसमें खयाल रखे गैब बराबर रहनी चाहिए अब सीधे साइड से भी सिलाई देते हैं अब सक्षा जाओ चाहिए झाल झाल और इस तरह से आपका सलवार तयार हो गया जया याल